ओ टाब सर्दारा विच्चबा पूदाए ना, पोत होया श़राब नाल राज़ जानते ओ दो बारी ज़ाड बिला मर ए, फहलां तेरे तेनी तुजा तेरे छट जानते और दो बारी जट बिला मरें, पहला तेरे तेनी तुझा तेरे छट जानते आओ नेत नेत तामे गोरिये, एहे दोखवी नी जार करदा मेरे खाज यार बेली जानते, तैनु कि नजी पेयार करदा हमुन्ताय ज़िवी तुझिती वेचनी, के तुपाल दी जिकी बल्लिये तेरी याद नाल योनी जाइदी, हो इक बोदिली फुरी बल्लिये थेक्के अलावी ना तारिक करता, ना लग्ये नोटा देखिरी बल्लिये तेरी याद नहाल योणी चाहिदी, ओ इक बोदिलिप, बोदिलिप, दा बाक्स ओक्ची में फीलिंगा नूँ शेट करेंगी, तू भी बालार एक रेट करेंगी, साखा पुल्ले आनी जाना यार नू लुट्टी मेरे ना बहार आऊँगी, नाले चेते मेरी कार आऊँगी, मैं ता पैक पुग लाजे शार नू तैन्नू पैण के पुले खे जट दे, दूरी जानी ना जरी बल्लिये तेरी आधनाल याउनी चाइदी, होईक बोतिलु फिरी बल्लिये तेरी आधनाल याउनी चाइदी, होईक बोतिलु फिरी बल्लिये तेरी मेरी किन्नी आश भुल्दी सी, निजादा तेरी फर्म आश भुल्दी सी, मैं बट्टा याली पग बन दा मून वलनू इशारा करके, मैंनू आख दी सिवाँ भड़के, के तू जटा पीस चान दा ओही चान आप छिंटे चाड़ता, जो तेरे चारदा सरी बल्लिये तेरी आद नाल याउनी चाई दी, और इक बोतल फरी बल्लिये तेरी आद नाल याउनी चाई दी, और इक बोतल फरी बल्लिये दस मेरे वलो रेगी की कमी, मैं तना फोल के रिकरी गोरिये तू कैसा जट नू संबाल के गई कप तान, कप तान जट दी, दिलो है कि युते सोंदी हुंदी सी और इक बोतल फरी बल्लिये तेरी याद नाल याउनी चाई दी, और इक बोतल फरी बल्लिये तेरी याद नाल याउनी चाई दी, और इक बोतल फरी बल्लिये तेरी याद नाल याउनी चाई दी, और इक बोतल फरी बल्लिये शिड की दी थे रहश नेला तू, निकाल जे याउन तो पैला तू लेफ्ट साइड ढोड़ी ते बल्लैक तिलनी, ती दे उत्ते मित रहां दाया याद नी आता कम बिलकुल राइट करता आता कम बिलकुल राइट करता आइनी सोनी राप ने बना ते बल्लिये वित्त रादा फ्यूचर ब्राइट करता हो तेहनु आइनी सोनी राप ने बना ते बल्लिये वित्त रादा फ्यूचर ब्राइट करता तोरियां गलांदे विछ टोए बलिये, तेली करे देखियों ये होए बलिये नीतो जाच दिये भाली लाके अनी फजी काली विलो देन दा महल जमा नाइट करता तोरियां गलांदे विछ टोए बलिये, तेली करे देखियों ये होए बलिये जाम हो गए आसी टाउन तू कराते शीषे डाउन पोलसे ने नाका केंदे टाइट करता आईनी सोनी राप ने बना ते बलिये मित्रादा फ्यूचर बराइट करता आईनी सोनी राप ने बना ते बलिये मित्रादा फ्यूचर बराइट करता ओए होए खोड़ा नख रहा जनाब करे सिफ्ता पंजाब ताही वैस वैस नहीं कीत्राइट करता आईनी सोनी राप ने बना ते बलिये मित्रादा फ्यूचर बराइट करता आईनी सोनी राप ने बना ते बलिये मित्रादा फ्यूचर बराइट करता आईनी वैस नहीं कीत्रादा फ्यूचर बराइट करता ओए होए ओओ हेंड समचता के मैं पुलेगार काननू जान दियां तैनूए मैं बड़े खपी खाननू ओ, हेंड सम जटाजी में पुलेगार कानू जान दियां तैन्वे मैं बड़े खबी खानू ओ, तैन्वे पैंड गे पुले खे मेरा यैलो सूट देवे सरु देया फुला चो ओ, यारानू बलहोन लग्टे दिक लेया करू मेरा नाम भुला चो पढ़के पराणे मेरे खात वेख रोएगा अपे आतूच वारे वेच छात वेख रोएगा पढ़के पराणे मेरे खात वेख रोएगा अपे आतूच वारे वेच छात वेख रोएगा चापिया ते पहने आचो दिखेया करूँ मैं सारे आही टूलाचो ओ यारा नूबलाओन लगके निकले आ करूँ मेरा नाम भुलाचो वो यारा नूबलाओन लग्गे निकल या करूँ मेरा नाम भुलाजो खेग सम्मी जट्टाची में पुल्लेगार कहा बूमेन का दे जिदी तु बास पिछे सूने आ गौम दास जेडी गलो दास पिछे सूने आ बूमेन का दे जिदी तु बास पिछे सूने आ गौम दास जेडी गलो दास पिछे सूने आ दोन में नमे करके बुलास तूसरी आये पिंडा देज भुलाजो वो यारा नूबलाओन लग्गे निकले आ करू मेरा नाम भुलाजो वो यारा नूब लोण लट्टे दिकले आ करू मेरा नाम भुला जो वैस बैस गोद मेरे नाम पिछे लाके वे उन कि थे चल्ले आ तुम एठे ताके आके वे वैस बैस बैस गोद मेरे नाम पिछे लाके वे उन कि थे चल्ले आ तुम एठे ताके आके वे अट दानी जाट कि थे गई ओ गाल तेरे आशूला जो वो यारा नूब लहोण लगके निकले आ करू मेरा नाम भुला जो वो यारानू बलाओन लग्के निकल या करूँ मेरा नाहो भुलाचो हेड़सन जटाचिने पुल्लेगार कान पैने बैच्च मुदा मशुण हो गया दैसी खुरू, दैसी खुरू, दैसी खुरू, दैसी खुरू हो पैली वारी मिले आपा सांग दे संगाउं दे ती जी वारी मिले आपा कोविधे बहाने ती जी वारी कादी तैनू फेल्म वखाई नी चौथी वारी आकाम हो गयार काने निये जीने वी एक किता ने यो ठीक नी साड़ा चर्चान जैज दूर धूर हो गया सड़ी कथे आदी भोटा हो गी लीक नी सड़ी कथे आदी खोटा हो गी लीक नी रिष्टेदारादे फोन खड़क गे ठंपल गया कैंदे काकाजी छेती पेंड बलालो एनू करना देभे कोई वाकाजी रिष्टेदारादे फोन खड़क गे ठंपल गया कैंदे काकाजी सड़ा रोस गिया चाचा यमरीक नी नाले गुसे मेरा मामा पर पूर हो गया साथी कथे आदी फोटा होगी लेक नी आईने वेच मुंता मशुहूर हो गया मशुहूर हो गया नी साथी कथे आदी फोटा होगी लेक नी आईने वेच मुंता मशुहूर हो गया साथी कथे आदी फोटा होगी लेक नी आईने वेच मुंता मशुहूर हो गया मशुहूर हो गया नी गीता करके बैस बैस नहीं फोटो करके हो गया मैनू भी लोकी जानन लग गय तैनू भी कहिंदे आओ गया किता करके बैस बैस नहीं फोटो करके हो गया मैनू भी लोकी जानन लग गय तैनू भी कहिंदे आओ गया मैनू तूमी लग गय पहला नाडों वीक नी तक का साथे नाड थोड़ा ता जरूर हो गया आदी कथे आदी फोटा होगी लिक नी आईने वेच मुदा मशुहूर हो गया मशुहूर हो गया नी तेरे नालों टुक्टि आनी मुझाय यासी लुक्टि आनी मिने मुझाय ते दिना बाद आगई तेरे नालो टुक्टियानी मुटा यासी लुक्टियानी मीने मूने कि थे दिना बाद आ गई पहले वीक खोश होया तुझे वीक पैकलाए तीजे वीक फेर तेरी आद आ गई हो मेरी आब राग चिठिया होनियाने तैनू मिलिया मैं जदो तैनू सब पासे होग लौक करता नी तेरे दिते तौफे यानू ते रांक विच पाके बलिये उपरो में जिन्दा लाके लौक करता नीद चैन ना ले आई जदो यकजी मैं लाई ओ दो सुपने चिक करने तुलाड आ गई नी मैं पहले वीक खोश हो या तूचे वीक पैक लाए तीजे वीक फेर तेरी आद आ गई पोयाया मैं फिलम वेखिके नियो नीवारी रोया हनने जित्थे जित्थे गल्ला साड़ियां सी मैच कीतियां नीखिचियां मैं रोंते रोंते ने पेज़ने लित तेरे वालनू इमेल विच फोटू आया टैज कीतियां जदो नाम तेरा पाया फेर जेता मिनू आया ये तायो ही जेडी कर बरबाद खागी नी मैं पहले वीक खोश हो या तूचे वीक पैक लाए तीजे वीक फेर तेरी आद आ गई नी मैं पहले वीक खोश हो या तूचे वीक पैक लाए तीजे वीक फेर तेरी आद आ गई I am done with you तोरगी तू मैं नू आधिके मैं भी योगो कहता चल जाना ये ताजा मी को गल मारे जाटनू चुट्टियाने लाड़ लाड़ के वैसे दिलांचे सीख दूजे वास्ते वाफा लिखे बैस बैस गाणे काणे फिर देन आने ताँ ही फीलिंग जाही ये बनवाद आ गई मी मैं फइले भी के खोश होया तूजे भी के पैक लाए तीजे भी के वेर देर मेरे बारे किसे तो क्यो पुछ दी फिर है नी आजाते ही नू दसाम ऐसे टोरी बली है वो जातनाली यारी थोड़ी एवखी हुंदियानी मैं की पवेजा डेनाले जोरी बली है दबे आनी माना तकडे तो दबे नी ओ मितरा ते पाबे आदी मेर बड़ी है पैसे आते ऐसे आते वैसे आदी दी और डोण लगके जट मेना केर करी है अजे राते गरूर किथे हट तो मिले अकला दी पंट शेरा सट तो मिले लारे आदी डेट मिले गोर्मेंट तो हल हर मसले दा जट तो मिले हल हर मसले दा जट तो मिले अओ माट का गल में तरा दी यारी दी करे है जो माल वे दू अब बेने भी शेर करी है पैसे आते ऐसे आते वैसे आदी नी ओड डूड लग के जट मेना केर करी है अख बाली मिठी है जै जैर बड़े ना वैरी ये हो सोख देने वैर बड़े ना ओड तक लग दाए जीरों बल लिये कार दूसे जदों तक फैर बड़े ना उड़के जो तब यांते चिटे माग रहां वो चांट के पठोन चिना तेर करी है पैसे आते ऐसे आते वैसे आदी नी ओड डूड लग के जट मेना केर करी है ओड डूड लग के जट मेना केर करी है ओड यार आमूरे कद की हजारा दा कुडे मान नहीं यो कोठिया ते कारा दा कुडे ओड या तिन चित्थे ठाठ नाड रहे नी ओड रेजिडेंस देल मेरे यारा दा कुडे में जया बंदूका देना कले होसले ओड खडी वी पित्तरा दी शेर बढ़ी है पैसे आते ऐसे आते वैसे आदी नी ओड लग के जट मेना केर करी है पैसे आते ऐसे आते वैसे आदी नी ओड लग के जट मेना केर करी है ओड लग के जट मेना केर करी है पैसे आते ऐसे आते वैसे आदी नी वोट डोड लगे गट मेना केर कर लेई नसके जिसे बती आवा तारू हस हसके मौन कर अतारी कट लेई नसके रब के कसम हम तो हरा सिवा दूसरा के ना चाहनी हो तू हमारा के चाहे लूँ पीसोर जी के बड़ी खुस रहनी हो हमारा के चाहे लूँ रब के कसम हम तो हरा सिवा दूसरा के ना चाहनी हो तू हमारा के चाहे लूँ पीसोर जी के बड़ी खुस रहनी हो चाहनी हो अब सोचने बाली बात ये थी कि ये आदमी कौन था दोस्तों ये डैबिड था जो फिल्म के स्टार्टिंग में दिखा था ये यहां पर ऐलिजबेट के साथ आया था डैबिड इन सबी को अलियन के बारे में सब कुछ बता देता है डैबिड ना यहां पर कई चीजों पर एक्सपरिमेंट भी किये होते हैं वो बहुत ही स्वारती हो चुका था हमें यहां पर पता चलता है कि वो जब यहाँ पर आया था तो यहाँ पर कई सारे लोग रहते थे लेकिन डेविड ने उन सभी को मार दिया था यानि की मौत की निन सुला दिया था क्योंकि डेविड ने उन सभी पर एक्सपेरिमेंट किये थे यह बात हैं दूसरे रोबोट को बता रहा हूँ दोस्तों यह डेविड था जो फिल्म की स्टार्टिंग में दिखा था यह यहाँ पर एलिजबेत के साथ आया था डेविड इन सभी को एलियन के बारे में सब कुछ बता देता है डेविड ने यहाँ पर कई चीजों पर एक्स सुला दिया था क्योंकि डेवर ने उन सभी पर एक्सपेरिमेंट किये थे वो यह बात हैं दूसरे रोबोट को बता रहा होता है वो कहता है कि तुम यह बात हैं किसी और को नहीं बताओगे क्योंकि तुम भी मेरी तरह ने हमला कर दिया होता है और देखते ही देखते वो प्लान का एक हिस्सा होता है वो बच्चे अब उन्हें भी घेर लेते हैं इसके बाद मेलनी और उनके बीच एक फाइट होती है जिसके बाद वो बच्चे वहां से भाग जाते हैं अब यह सभी लैब पहुँच जाते हैं वहां मौझूद कैलरीन अब लैब में एक गैस फैला इन में से कोई भी उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता अब सिवाज एलेक्स को उसकी कैम्पिंग वाले जगा पर ले चलने को कहता है इसके बाद एलेक्स इनके साथ आगे बढ़ने लगती है रास्ते में इनको एक पल्टी हुई बस मिलती है नेट जब उस बस को चेक करता है तो उसमें एक गन और एक चावी मिलती है मिली हुई गन को नेट अपने पास छुपा लेता है जिसे वो वोल्टर को दे देता है गारी को खोलने पर इनको उसमें धेर सारा पैसा मिलता है सिवाज सबको दो-दो भाग लेकर आगे चलने को कहता है लेकिन वोल्टर जखमी था इसलिए वो बैक धोने से इंकार कर देता है सिवाज के फोर्स करने पर वोल्टर उस पे नेट की दी हुई गन के साथ हमला करने की कोशिश करता है लेकिन उसमें गौली नहीं होती बारे में पूछती है और एक फोटो भी दिखाती है वो कहती है कि हैंडरी उसका कजिन है यह सुनते ही दोनों काफी घबरा जाते हैं और वहां से जाने का फैसला करते हैं अब सीन शिफ्ट होता है और दिखाया जाता है कि कैबिन के पास एक लेडी इंस्पेक्टर आती जिसक हो ज़ता है कि उसका पैर एक भेड की तरह हो गया है अब उन्हें कई भेड अपनी और आते हुए नजर आते हैं यह देखते ही वो भागने लगते भागते भागते एक लैब में चले जाते हैं जहां भेड़ो पर एक्सपेरिमेंट किया जाया था वहाँ उन्हें बिना खाल की एक भेड नजर आती है जिस पर एक्सपेरिमेंट किया जा रहा था इससे बीच एक साइंटिस वहाँ आ जाती है वो उनसे पूछती है कि आप लोग यहां क्या गर रहे हो और काफी गुसा करने लगती है और एंगर भी वहीं होता है हन्री उस से इसके बारे में पूछता है तो वो कहता है कि मैंने इसके मूबी के बजट के बारे में कुछ कोलमाल है इसी बीच हमें एक और पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहांपर हम arnaमिका अपनी लाइफ अपनी मरजी से नहीं बल्कि अपनी मा की मरजी से जी रही है और उसे ये पता चलता है कि उसकी पती और उसकी माने बैंक एकाउंट के सारे पैसे निकाल लिए है ये बात जानकर वो अपने प्रेमी के पास चली जाती है और उससे कहती है कि I am way do यानि कि मैं तुम्हारी साथ हूँ और फिर आगे कहती है कि मैं तुम्हारी साथ लंदन जाने के लिए तयार हूँ जिसके बात आनामिका अपने घर पर आती है तो हम देख पाते हैं कि उसका पत्र कोई कोंटेक्ट नहीं हो पाता है अब डेलन यहीं सोच रहा था कि ये सब थ्रेडियस की गेम है क्योंकि सारे होर्समेंस ने मिलके उसको अरेस्ट कराया था और थ्रेडियस कहता है कि ये सब मैंने नहीं कराया है लेकिन मैं ये जानता हूँ कि ये सब कैसे हुआ है और इस टाइम पे होर्समेंस कहां पर है और मैं तुम्हें उनके पास लेकर जा सकता हूँ लेकिन ये तब ही पॉसिबल होगा जब मैं जेल से बाहर आँ उधर हम चार होस्मेंस को एक मैजिक शोप में देखते हैं और यहां पर ड्यानियल आई कम्यूनिटी को कॉंटेक्ट करता है क्योंकि वोल्टे की बात मानने का भी उनका एक रीजन था कि वो उस चिप को चुरा कर आई को दे देंगे और इसलिए ड्यानियल अब आई को कॉंटेक्ट करता है और अब वो बहुत जादा अलट सेक्यूरिट से लडूँगा एजन्ट टीनेजर लड़ाई शुरू कर देता है लेकिन फाइनली एनेविस उसको पकड़ लेती है तो एनेविस सब के सामने लाइब आके उस बच्चे को मार देती है उसके बाद रेट टेलवन कहता है कि मैं उसे छोड़ूँगा नहीं तो वो उसके पास उसके अड़े पर जाता है और वहाँ जाकर उसे मारने की कोशिश करता है लेकिन रेट टेलवन भी मारा जाता है जब प्रेसिडेंट को इस बात का पता चलता है तो वो परिशान हो जाता है कि यह ऐसे कैसे हो सकता है रेट टेलवन कैसे मर सकता है राइट होक ने एक और बच्चे को ट्रेनिंग दी थी जिसका नाम है लिटिल विंगर्स वो भी मार्विलस मैं जैसा होता है और उसे बेजता है आरेबिस के अड़े पर वहाँ जाकर वो तबाही मचा देता है और सबको मार देता है नाइट हो कोटेक्स से कहता है जिसके पास कई भेडे होती हैं उसे अचानक भेडों की आवाज आने लगती है जो बेहत डरी हुई मालूम होती है इस बीच कोई चीज जमीन के अंदर से ही फ्रेट को नीचे की और खीचने लगती है इसके बाद सबी भेड भी मारी जाती है अब वहाँ मैकी और अल आते हैं वो इस भयानक नजारे को देखकर बेहत खबरा जाते हैं वो लग फ्रेट को ढूणने लगते हैं फिर उन्हें जमीन पर उसकी क्याब दिखाई देने लगती है वो उसको उठाते ही वहाँ से चार कदम की दूरी पर हट जाते हैं दरसल हैट के नीचे फ्रेट का कटा हुआ सिर होता है ये देखने के बाद दोनों वहाँ से भाग कड़े ओफ करने के लिए बोलता है जिसके बाद सभी लाइफ को बजहा दिया दाता है अब उसकी बाड़ी का चेक अप होता है तो पता चलता है कि वो बिलकुल नॉर्मल इ तेज दर्द होने लगता है इसके साथ ही वो विजिबल भी नहीं हो पाता है अब ऐसा लगता है कि वो मरने वाला है उसके हालत काफी खराब होने लगती है इससे देख उसके सहयोगी उससे एक मास लेप लगा देते हैं अब धीरे धीरे वो मेंटली डिस्टॉब भी होने लगा था इसे लेकर काफी परेशान भी था जिंदा बच पाती है उस लड़की का नाम होता है सैली उस लड़की ने पुलिस को अपना बयान दर्ज कराया था जिसके बाद उसने इस बारे में किसी को भी नहीं बताया यानि कि इस बारे में उसने कभी भी डिसकस नहीं किया क् ये बहुती भयाबयकांड था दोस्तों उस बयान में उसने एक खोनी का जिक्र किया था खोनी ने चमड़े का मास्क पहना हुआ था इसलिए वो उसका असली चेरा धेख नहीं पाई थी झाल खोनी ने पाई था खोनी ने बहुती चेरा रहा था खोनी तूर शोस्तों पहना हुआ था रहा हुआ है वो उसका भीज़िए वो उसका इसलिए रहा हुआ है उसका उसका बादार गभ